और सरपंचों के इस प्रोटेस्ट को लेकर मंत्री कंवरपाल गुज्जर ने भी प्रतिक्रिया दी है। PTC NEWS से खास बातचीत में गुज्जर ने बताया कि सरकार की लाई पॉलिसी से सबसे ज्यादा फायदा सरपंचों को ही होना है और सिर्फ 40 फीसदी सरपंच ऐसे हैं जो इसका विरोध कर रहे हैं, जबकि 60 फीसदी सरपंच काम पर पहले ही लौट चुके हैं और वो इस पॉलिसी के समर्थन में हैं।
प्रदेश के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर हमारे साथ हैं। गुर्जर साहब, जो ई टेंडरिंग को लेकर विरोध जो है लगातार बढ़ता जा रहा है, कल बैठक हुई पंचायत मंत्री के साथ सरपंचों की, लेकिन वो बेनतीजा रही। उसके बाद अल्टीमेटम दे दिया कि एक तारीख को बड़ा विरोध दर्ज करेंगे, मुख्यमंत्री का आवास का घेराव का भी ऐलान उनके द्वारा किया गया।
देखिए, मेरी कुछ सरपंचों से बात हुई, काफ़ी सरपंच भी इस बात पे सहमत हैं कि सरकार का निर्णय सही है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि साठ परसेंट से ज़्यादा सरपंच ऐसे हैं जिन्होंने काम शुरू कर दिया। लगभग अभी जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने ग्यारह सौ करोड़ रुपए पंचायतों को दिए, उन पर उन्होंने काम शुरू कर दिया। तो अब उतना बड़ा विरोध तो नहीं है, लेकिन फिर भी विरोध है, मैं मानता हूँ इस बात के लिए। लेकिन हमारा प्रयास है कि बातचीत से समस्या का समाधान होना चाहिए। मेरा ये मानना है कि जो सरकार ये लेके आई इस प्रकार से, इससे सरपंचों के फायदा है, क्योंकि पुराने टाइम में आप देखते हैं कि जब भी सरपंच काम करता था, हालांकि सरपंच बड़ी मेहनत करता था, मैं तो ये मानता हूँ कि डेवलपमेंट में बहुत बड़ा योगदान सरपंच का है और वो अपना टाइम भी लगाता है, सारा कुछ करता है। लेकिन बाद में क्या होता है, सारा करने के बावजूद इंक्वायरी उसी की होती है और कई बार तो वो सरपंच भी नहीं रहता, अगला चुनाव भी होता है, वो बेचारा फिर भी केस भुगतता रहता है। अब सरपंच कोई टेक्निकल एक्सपर्ट थोड़ी है, तो जो इंक्वायरी करने वाले वो टेक्निकल एक्सपर्ट हैं, तो वो फिर उसमें कमियां निकाल देते हैं। कई बार तो मैंने देखा सरपंचों के जुम्मे चार चार पाँच पाँच लाख रुपए उनकी तरफ निकल जाते हैं कि आपने गलत तरीके से पैसा लगा दिया। तो उन सारे से बचने का भी एक तरीका चाहिए था, सरपंच के बचाव का भी पक्ष होना चाहिए था। तो ये जो ई टेंडरिंग है, इसमें सरपंच का बिल्कुल बचाव है, क्योंकि अब जो पैसा दिया जा, काम तो सरपंच करेगा, योजना सरपंच बनाएगा, सरपंच फैसला करेगा कौन सी गली बनाएगी, कौन सी नाली बनाएगी, या पार्क बनाएगा, या पंचायत घर बनाएगा, जो भी बनेगा वो फैसला सरपंच का होगा। और टेंडर होने के बाद काम जो होगा उसकी चेकिंग भी सरपंच करेगा। अगर उसकी मर्जी का काम नहीं होगा, ठीक काम नहीं होगा, तो उस पर कार्रवाई भी करने का अधिकार उसको होगा। लेकिन जब इंक्वायरी होगी तब सरपंच की इंक्वायरी नहीं होगी, इंक्वायरी ठेकेदार की होगी या फिर अधिकारी उसके लिए जिम्मेदार होगा। तो मैं समझता हूँ कि सरपंच इसमें काफ़ी सेफ होगा, जो उसको बाद में भुगतना पड़ता था उससे बच गया।
और इसके साथ ही गुज्जर ने इनेलो नेता अभय चौटाला पर भी सियासी हमला बोला है। इनेलो की इन दिनों प्रदेश में परिवर्तन यात्रा चल रही है और इस पर गुज्जर ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि नेता को जनता के बीच रहना चाहिए और जनता के बीच रहकर ही कोई नेता जनता की समस्याओं को समझ सकता है। उन्होंने अभय चौटाला को इस यात्रा के लिए शुभकामनाएं दी और कहा कि विधानसभा में जैसा व्यवहार अभय चौटाला ने किया वो ठीक नहीं था और अभय चौटाला को अपना व्यवहार थोड़ा नरम रखना चाहिए।
मेरी शुभकामनाएं हैं उनको बहुत बहुत, और मैं समझता हूँ कि सभी राजनीतिक पार्टियों को जनता के बीच में ही रहना चाहिए। जनता के बीच में रहेंगे तब जनता की समस्या का पता चलेगा और उसी प्रकार के विषय भी उठेंगे।
और मैं समझता हूँ यात्रा का लाभ होता है कि अगर हम लोगों को सहमत करते हैं अपनी बात से तो निश्चित तौर से पार्टी का विस्तार होता है, पार्टी बढ़ती है। और सब का उद्देश्य है, हम भी ऐसे ही करते हैं, दूसरे भी ऐसे ही करते हैं, अच्छी बात है। बड़े नेता हैं, मैं ये तो क्या कह सकता हूँ, लेकिन हाँ ठीक है कि थोड़ा उन्हें चेंज करना चाहिए इसमें। हालांकि वो विषय को काफ़ी अच्छे तरीके से रखते हैं, बड़ी तैयारी करके भी आते हैं विषय की वो, लेकिन थोड़ा सा जो उनका गुस्सा है वो सहारा रहेगा, उसको उसको ख़राब कर दे बात को ना, मतलब इतनी अच्छी बात को भी ख़राब कर देता है कई बार।